किस मावली में विकास हो रहा है ? जैसे ? तीन काम को ही मोदी जी का बताइए आया थाउट काम Jacob कीजट बहुत नहीं तीन बताइए मैं एक बहुत नहीं मुदी ने अगों 5 ड़ा भू इसके अलावा पर पहले से दो और क्या पता है वोडी का कोई की तेन काम आप बता सकते हैं गया जो उन्हों चांटा जाने और उसी आधार पर वोट करें तीन काम के बारे में तो बीया काम तो जुतने कर रहे हैं वह काम तो जो भी हो रहा है सब अच्छा है एक सोचाल ले नहीं है कोई भी बीदायक आता है अलेक्शन सब्सक्राइब दिखायद करने मोदी जी के पास पहुच पाएंगे? आपको क्या लग रहा है की मोदी जी का जो कारिकाल रहा है पिछले 10 सालों का लगभग उसमें जो विकास का वादा किया जाता है वो पूरा हो रहा है? डेफिनेटली पूरा हो रहा है इसमें कोई सोचने की बाती नहीं है जो लोग अगर बिरोद कर बीजेपी का समझ लीजे कि कहीं न कहीं दूसरे पाडियों से जुड़े हुए है काम के वाज़े से ना वोड़ देते हैं पबलीक देखे कोई ऐसा है निक गवी दबाव है कोई सबस्कें का सब्सक्वास के तर्ज पर काम हुरा है आज मोडीजी शबसे बढ़ियां काम कर रहे हैं नोट बंदी से हमारे देश में जो काले धन दूसरे देश में थे वापस भले नहीं आई लेकिन दूसरे देश वाले मरने लगे आज उसी के वज़े से वो मर रहे हैं कि देखिए अगर मिसाल के तौर पर कहते हैं ना कि इमंदारी इमंदारी देखने में कैसा होता है अगर हम आप लोगों चाहिए हो कोई अगर इमंदारी पहचाने तो पहचाने कैसे इमंदारी देखने में कैसा होता का तो इमंदारी के अगर सकल देना हो तो मोधी और योगी एक देख लीजिए ऐसा है मनों दारी में डेना आज तक कोई नहीं हैं लुस्तूरार लगाता कि पूलिस वाला हाथ लगाने वहाला नहीं था कि कोई उसको हाथ लगा दे आज भीक बांक रहा है है कि मोझी जी मुझे मुट्टी में मिला दिए यूगी जी ऐसे ही होना चाहिए विकास ऐसे ही होता यहीं विकास है सबसे बड़ा विकास तो यहीं है यहीं को विकास करते हैं तो इस वक्त हम जैसा कि आपको बता चुके हैं कि अनपरा मार्केट में हैं और यहां पर जनता से बातचीत करने की कोशिस करने हैं कि 2024 के लोग सभाद चुनाव में इस बार कौन सी पार्टी बाजी मारने वाली है क्या नाम है भी आपका पुषपराज सिंग बगेल पुषपराज जी पहले तो बदाए कि क्या करते हैं आप और फिर अगला सभाद हमारा कोजिंग सेंडर चलता है तीचर है सिछक है पढ़ात जुड़े हुए हैं अब वह लोग द्वेस की भावना रखना है इस वैसे बिरोत करते हैं अगर आपको देखना है तो यह दिखिए जल योजना का साइधा रूप दिख रहा है आपको हर घर जल योजना सबसे बड़ा है सभी को रासन मिला सभी को पानी मिला बिजली का भी लेकिन जिसके पास रोजी नहीं थी जिसके रोटी नहीं थी जिसका साइक बिशुचाई कुछ का में थी हुनको काम दिया है लोग Pepsi करेंगे हाप गरीबों से से에 काम पर समय को वोट देना है देखे इक बात मंतलब की काम तो दिख रहा है अब घुन्डदたいल है निती अपना रहे हैं अब ओ दीखर भी रहा है अब यह धुन लोगों को माफिया लोग को तो माफिया को मिलाने काम कर रहे हैं या कुछ अन्य लोगों का भी यह कहना है कि एंकाउंटर करने का यह तरीका तो ठीक नहीं है सम्विधान के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए यह गलत तरीका है देखें अब सम्विधान के साथ तो आप तक तो हम सम्विधान के साथ चलते ही आये थे तो हमें क्या मिला और हम तो काफी काफी सम्विधानी मान रहे थे कब से हम सम्विधानी मान रहे हैं कहीं न कहीं सम्विधान का काम जो देने का है हमें नियम के साथ कहीं न कहीं कानून ह है अगर हम विवस्ता के सिकार हो जाते हैं अभी गवर्मेंट देखिए जो एक यूपी को चलाना तीस करोन जनता को चलाना कोई आसान काम नहीं है अभी इतनी बड़ी जनता है उसको जहां पर आप कहेंगे कि यहां थुकना मना वहीं लोग थुकते हैं तो यूपी गवर्मे विवक्षे नाथ ना पीछे पगहा इसलिए इनको किसी के दर्द का हैसास नहीं है आपने पढ़ा होगा कि जो राजा सन्यासी है जिसके पास कुछ ने वही अच्छा राजा बन सकता है वही अच्छा साबित हो सकता है अभी नात पगहा का मतलब यह है कि अगर हम अगर हम अपने भाई भतिजावाद पर ही ठीके रहेंगे अगर अपना ही उधार करते रहेंगे तो वही कैपिटलिजम पुझीवादी सब्विता का निर्माड हो जाएगा हमारा हमारी समाज कहां अच्छा हो पाएगी जो वन्चीत है गरीब दलीत है जिसको रियल में योजनाव की जरूरत है उनको पुझी नहीं पाएगा सब जारी सारी विवस्ता हैंगी सब उन्हीं को मिल जाएगा जिसके पास ब्रॉस्ता है अभी सब छोटा एक्जाम पर ले लिजे किसी का भाई डियम हमाली जे अब उसके पास ब्योश्ता है वह अपने अपने लोगों का करवारा ह तो कहने का मतलब कि अगर हम सब पर नहीं ध्यान देंगे तो हमारा लूग बढ़ेगा कैसे हमारा जन्ता आगे कैसे निगली हमारे समाज उठेगा कैसे तो फुल मिला कि कहने मतलब यह है कि हमें भाई बतिजावास से उपर उठने की जुर्वत है अगर हम इस सब चीजों म समांड के कर पाएंगे चाओवीस में मोधी के चेहरे को कोई टकvisor दे सकता है क्या है यूकी जीनेва दूसरी बार बन के आए है तो हम यह मानते है कि योगी हम तो ब्रांड मोधी के Nahi कर रहे हैं जilsी आपको कि लग रहा है कि मोधी के काम कास से आप कितना खुश है और इस अनपरा की जनता कि Andra अनुपराग जनता सभी खुस हैं कुछ लोग हर जगह देखिए नराजगी रहतिय चाहे कोई भी सरकार हो एक अर्धिकान से यहां पर पता करेंगे कि मोदी जी के सपोर्टर ही मिलेंगे काम की वज़ा से की मोदी जी का इहां पर लॉट दे रहा है कुछ को को देखकर वोट करना चुश्य जो है कि लगता है है लगता है इंडिया हमारा पहले अगर आप गए होते हैं जो गया होगा आप अगया होंगे क्षुट पहले था देखेंगे लगया कि अम आ गया है यह सब बिकास बहुत ज्यादा बिकास हो रहा है इतना अच्छा रोड बन रहा है दूसरी बात यह है कि यहां पर पहले बहुत गुंडागर्दी होती थी जिकिन जब से यह सुराज आया है ना भाचभागी सब खतम हो गए पहले बहुत लूट होती थी बहुत चोरी होती थी लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है कि अगर हम स्थानिय थार पर कुछ समस्याओं की बात करें चुकि यह इंडस्ट्रीयल एरिया है तो यहां पर शुद्ध पे जल की बात हो या शुद्ध हवा की बात हो या रोजजगार की बात हो इन सब चीजों को लेकर काम हो रहा है की नएं sacred जोल्ट हें काम करवाई नहीं हो पाया है और जगह हो चुका है लेकिन सब जगह पे नहीं हो पाया तो यह समस्याओं के बाद भी क्या लोग मोडी को वोट प्रिक्राइब ऊचत कर सकता है कि अगर मिसाल करते हैं लिए अधरी को इसा होता है अचत्व कोई नहीं है चाहा सब्सकतने करते हैं करते करते हैं अच्छा आपको क्या लग रहा है कि मोधी जी अब तक काम रहा है पिछले 10 सालों का उसके आधार पर फिर से उन्हें चुना जा सकता है जी बिलकुल बिलकुल सबस्iedy जाँ मैं पहुंच रहauen है वह रही है वह रही है पो रही है किस मामले विकास हो रहा है बताई कैसे को ग्ला बताई यहां अरे यहां हो ना तीन काम हैं पता इसे है बहुत नहीं bodily पर पहले से बहुत अच्छा सुविधा हो चुका है इसके अलावा वैसे है नहीं पर मैं माल ले रहा हूं सब्सक्राइब करें उच्छा के लिए तो कितना दूर है यहां पर आप खड़े हैं यहां से करीवन कितना किलो में अठारा किलोमेंटर दूर बताएं कैसे को शिक्षा लेने जाएगा सरकारी कॉलेज की में बात कर रहा हूं अर्शा लेने के लिए तो सब कोई देश भी देश किस जगह पर है बताएं शक्तिनेगर में अच्छा चलिए एक काम और बताई आप एक काम और बताएं और बिसुविद्याल है दोलों काम आपने ना के वराबर किना है पर एक काम और बताई चलिए कोई बात ने फिर भी वोट किसको मोदी जी को भीया क्या नाम है आपका हमारा नाम तो राजेश कुमार सिंग है यह बताईए कि आपके हिसाब से मोदी जी काम कर रहे हैं मोदी जी जैशा काम आज तक कोई किया ही नहीं कोई करक पाएगा मोदी जी जैशा काम ऐसा क्या करते हैं चीज के मामले में मोदी जी बेट सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के तरज पर काम हो रहा है आज मोदी जी सबसे बढ़िया काम कर रहे है तो विकास की धा स्पीटर बहुत बढ़ा बना हुआ है आज भी डिवूल गंज में सरकारी सुविदाय सब है सिच्छा के मामले में आज भी डिगरी का लेज औरी मोड पर है सब चीज आज भी देख लिजिए रोड के मामले में सब चीज का विकास हो रहा है रोड भी सगरी अच्छे हैं पिछले 10 सालों में मोधी जी ने जो फैसले लिए हैं उनमें से कोई 3 ऐसा फैसला बता सकते हैं जो जनता के लिए बहुत सही साबित हुए हैं और देश के लिए एक तो पहला फैसला सबसे बड़ा मोधी जी का जो नोट बंदी हुआ उच्छे हमारे देश को बहुत बड़ा फायदा हुआ कि पाकिस्तान आज मरने के कगार पर आ गया नोट बंदी से तो काला धन नोट बंदी को जब किया गया था तो काला धन से मतलम नहीं है नोट बंदी से हमारे देश में जो काले धन दूसरे देश में थे वो आपस भले नहीं है लेकिन दूसरे देश वाले मरने लगे आज उसी के वज़े से वो मर रहे हैं पाकिस्तान में जमा से मतलम नहीं है हमारे देश का पैसा जो पाकिस्तान में जाता था वो बंद हो गया इसलिए वो मर रहे हैं आज आतंक बाद पर कहीं ने कहीं प्रहार किया है बहुत बढ़ा प्रकार हुआ एक काम बताया है दूसरा काम दूसरा काम जन्धन खाता योजना आज किसी भी गरीब के घर में खाता नहीं था पहले आज ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके पास खाता ना हो सवचाले योजना, किसी के घर में सवचाले नहीं था, आज जाकर के देखिए, पूरे घर में सवचाले बना हुआ है, मोदी जी के अलामा इतने दिने से सरकार थी, कोई सरकार, कोई इतना नहीं ख्याल था कि अगरी, जो बाहर सवचाले करने जा रहे हैं, ओ कैसे जाएंगे, कैसे सब आज मोदी जी के वज़े से सब करे घर में पज़ाला है जन्दन जोजणा है सब चीज का विकास हो रहा है कि मोधी जी शितना विकास आज तक न हुआ है न कभी होगा तो यह double इंजन का फाइदा है कि यह double prefer डेखने रहे हैं आज देख नहीं रहे हैं कितने को धुना जा रहे हैं काहे धुना जा रहे हैं आज तक कोई धुनने वाला था उनको गुम में बाहु बली बनके घुम रहे थे गुम रहे थे ना बाहु बली बनके कोई पूलिस वाला हाथ लगाने वाला नहीं था कि कोई उसको हाथ लगा दे आज भीक बांग रहा है कि मोधी जी मुझे में मुट्टी में मिला दिये योगी जी ऐसे ही होना चाहिए विकास ऐसे ही होता यहीं विकास है सबसे बड़ा विकास तो यहीं है यहीं को विकास करते हैं अचा कोई टककर दे पाएगा क्या चोबिस में बस दुयुटे वह सामने तो अनपरा में जो दिली से supervisor की धारर बहिए है वो कितना पहुंची है मोदी के काम का से आप खुश है कि नही किस रहा कर देखक नहीं करते हैं जिसे सिय से जनता जाने और उसी आधार पर वोट करें की लुगों को ना पहले में लूंखो स्पार एक बार कर दिआ गया है गया इसको दर्ट संतन मिल रहा है बजली पानी स्टक साथ ने वह सब फिलन की ठीक है मोधिक के तार तूर जो है बहुतasında हो चुक है गिरते पठते रहते हैं बर्याबर इंक इनके ऊपर कोई ग्रवार कुछ वो कभी आते हैं आप लोगों के मार्केट में आते हैं डुच्ब पैया इजो भी पर्दानों सबसे कहा गया कि एक सोचाले की जरूद है किया नाम है चछाप का सुभास अब जी आप बताइए हमें कि अनपरा में विकास की धारा जो सरकार की है दिल्ली से जो चल कर आती है वो कितनी बही है यहां कहां बैठती है भी या याद एक बात्रूम के लिए बोले हुए कई बात्रूम लग या पुली आप जाना पड़ता भी आ पिसाब करने हैं सब को बोल चुके हैं आज तक एक बात्रूम ने की लेडिज को लग जाए तो विचारी कहां जाएगी कहीं जगए नहीं है के लिए कहीं कुछ नहीं है कुछ होरे नहीं है या कुछ नहीं है कहीं लग जाए utan कर लेता है तह अदमी कहां जा जाएगी एक सोचल नहीं है कोई भी विदायक आता अलेक्षन के टेंप पहा हाज जोडता फेर पकड़ता है उसके बाद दिखाईये नहीं देता कहां है कहां नहीं तो उसके उसके बहकावे में क्यों आ जाते हैं फिरता है भाई हमने मोधी जी को देखना है उन्हीं को देखके बोड देते हैं उन्हीं को थोड़ी देते हैं बोड तब बताइए अब शिकायत करने मोधी जी के पास पह कॉन सी पार्टी प्रधार मंत्री अपना बनाए कि यहां पर विकास हो पाए है बात्रूम नहीं लगा सकते हैं और बात्रूम नहीं कहीं भी इतनी प्रेस यह मार्केट कितनी बढ़ी होगी इसका एरिया लगभग क्या होगा कम से कम है यह इसे ज्यादा ही होगा कम नहीं है कुछ नहीं है यह कभी नहीं है तो इसके बाद भी मोदी जी को बहुत क्या गर होगे और कोई है यह नहीं और कोई दिखाई भी नहीं दे रहा नहीं किस तो क्या गर होगे